हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2021 की Love Tarot Reading। सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स, आपकी सब्सक्रिप्शन बहुत मायने रखती है। और अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी साइंस होते हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आए हैं या जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आए हैं, पढ़ते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2021 की Love Tarot Reading। तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि मई 2021 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे और थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Aquarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द हेरोफेंट। हेरोफेंट टैरो में शादी की बात करता है, मैरिज की बात करता है, कमिटमेंट, स्टेबिलिटी की बात करता है, कहीं बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड होके चलने की बात करता है और इन्हीं सब चीज़ों के अराउंड एनर्जी रिवॉल्व करती हुई दिख रही है आप लोगों के लिए मई स्टार्टिंग में या फिर मई मंथ में, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी एक मेन कंसर्न इस Relationship में रह सकती है। और अगेन मैं कहूँगी कि आप कुछ चीज़ों के लिए बहुत स्टबर्न हो रहे हैं, आप किसी भी तरीके के कॉम्प्रोमाइज़ेज़ नहीं करना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके के यू नो अगेन मैं कहूँगी एडजस्टमेंट्स नहीं करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए हार्ट स्ट्रॉम का कार्ड मुझे कह रहा है कि आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं, अंदर से आप परेशान भी हो रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए या तो आप दिखा नहीं रहे हैं या फिर आप कुछ चीज़ों के लिए कोई ज़िद पकड़ के बैठे हुए हैं जहाँ पे आप अपनी बात से हिलना नहीं चाह रहे हैं। और देखिए अगेन मैं कहूँगी कि एक तूफ़ान सा आपके दिल में कुछ चीज़ों को लेकर आया हुआ है। देखिए मिड ऑफ मई के लिए हमारे पास टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कहता है कि कुछ चीज़ों को लेके हो सकता है आप बहुत इनडिसाइसिव हो रहे थे पीछे, आप चॉइस नहीं कर पा रहे थे, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे थे और कहीं बहुत एक इन एक्शन वाली एनर्जीज थी।
जहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को आप देख के अनदेखा कर रहे थे, आप सुन के अनसुना कर रहे थे, आप अवॉइड कर रहे थे। एंड मिड ऑफ मे में आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अब बहुत हो गया, और अगर ऐसे ही आप अवॉइड करते रहे तो आगे जाके चीज़ें बिगड़ सकती हैं और अब आपको इन चीज़ों को डील करना ही पड़ेगा। अब बियॉन्ड द पॉइंट आप इनको नहीं इग्नोर कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे हैंगमैन का कार्ड एक दो चीज़ें बोलता है, हो सकता है इसी से ही रिलेटेड कुछ कॉम्प्रोमाइजेस, कुछ एडजस्टमेंट्स आप कर रहे हैं। और देखिए कहीं हैंगमैन का कार्ड मुझे कहता है कि जो आपकी मई स्टार्टिंग की एनर्जीज थी उससे एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज में एंड में मुझे दिख रही हैं, जहाँ पे आप कुछ एडजस्टमेंट्स करने के लिए रेडी दिख रहे हैं, जहाँ पे आप कुछ कॉम्प्रोमाइजेस करने के लिए रेडी दिख रहे हैं, जहाँ पे यू नो एक फ्लेक्सिबिलिटी आ रही है और कुछ चीज़ों के लिए आप अपना नज़रिया बदलने के लिए रेडी हैं या फिर आप बदल रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे rendezvous and dreaming of you के कार्ड्स कहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा अपने Partner के साथ एक कंपेनियनशिप चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, उनके साथ एक टुगेदरनेस चाहते हैं और उनके बहुत ज़्यादा आपको ख्वाब आते हैं, बहुत ज़्यादा आप उनको लेकर सपने भी देखते हैं। और देखिए कहीं इसी से ही रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी कि आप कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस कर रहे हैं। जो ज़िद आपने कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में पकड़ी हुई थी उसमें थोड़ी सी ढील आ रही है, उसमें थोड़ी सी यू नो मैं कहूँगी फ्लेक्सिबिलिटी आ रही है। और अब देखते हैं Aquarius की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द हर्मिट। और हर्मिट का कार्ड मुझे कहता है कि बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके आपके Partner सोच रहे हैं और ये ज़्यादा मई स्टार्टिंग की एनर्जीज़ दिख रही हैं, लेकिन मई मंथ में भी हो सकता है जहाँ पे एक अकेलापन या तो वो महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी कि इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, एक्शन नहीं ले रहे हैं, चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। और अब देखते हैं कि वो सोच क्या रहे हैं। तो देखिए उसके लिए हमारे पास phantom lover and caged heart damaged का कार्ड है और ये दोनों कार्ड्स मुझे कहते हैं कि कहीं उनको ऐसा लगता है कि भाई ये Relationship पता नहीं रियल लाइफ में जैसे वो चाहते हैं वैसे मैनिफेस्ट हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा। बहुत ज़्यादा फैंटेसाइज कर रहे हैं आपके लिए, इस Relationship के लिए, और कहीं उनको लगता है कि ये Relationship कहीं इमेजिनरी ही ना बन के रह जाए या फिर कहीं ये Relationship उनकी इमेजिनेशन ही है, रियल में है भी या नहीं है। और कुछ चीज़ों को लेके देखिए बहुत ज़्यादा हर्ट भी महसूस कर रहे हैं, कुछ चीज़ों ने उनको किसी लेवल पे बहुत दुखी भी किया है। केज्ड हार्ट का कार्ड कहीं डैमेज्ड एनर्जीज़ की बात करता है और वो इस Relationship से कहीं मैं कहूँगी कि यू नो मूव ऑन भी करना चाहते हैं किसी लेवल पे, लेकिन इतना ज़्यादा उनका दिल आपके साथ बंधा हुआ है कि वो आपसे अपने आप को फ्री ही नहीं कर पा रहे हैं, वो कहीं मूव ऑन नहीं नहीं कर पा रहे हैं, वो कहीं आगे ही नहीं बढ़ पा रहे हैं। और इसकी वजह से भी बहुत सारे Aquarius के Partner किसी लेवल पे बहुत परेशान हो रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे कैजुअल डेटिंग का कार्ड मुझे कह रहा है कि इसके बावजूद कि वो बहुत हर्ट हो रहे हैं, फिर भी चीज़ों को कैजुअल रख रहे हैं, बियॉन्ड अ पॉइंट आपको इतना नहीं महसूस होने दे रहे हैं। एंड देखिए सरफेस लेवल के लिए यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड मुझे कहता है मई मिड में कहीं वो कुछ चीज़ों को एंड कर सकते हैं या फिर एंड करना चाह रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा Aquarius कि आपके Partner एंड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एस ऑफ कप्स का भी कार्ड है और एस ऑफ कप्स कहीं एक बिगनिंग की बात करता है। इनफैक्ट देखिए ये दोनों ही एसेस एक नई बिगनिंग की बात करते हैं, लेकिन एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड रिवर्स है जो कि ये भी कहता है कि हो सकता है वो इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, वो पहल करना चाहते हैं, लेकिन मिड ऑफ मे में नहीं ले रहे हैं और by the end of May वो ले सकते हैं, जहाँ पे बहुत एक प्यार मोहब्बत वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं। मैरिज, शादी, कंपेनियनशिप और टुगेदरनेस भी एंड ऑफ मे में वो चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius की मे मंथ में क्या हो रहा है। तो मे मंथ के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है eight of pentacles. Eight of pentacles का कार्ड एफर्ट्स करने की बात करता है, मेहनत करने की बात करता है, किसी भी चीज़ में कम्प्लीटली अपने आप को इन्वॉल्व करने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Aquarius के लिए हो सकता है आप या आपके Partner अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं और मेन रीज़न यही हो सकता है Aquarius कि आप लोग कहीं इस Relationship से अपना ध्यान हटाना चाहते हैं, कहीं अपनी एनर्जीज़ को डिविएट करना चाहते हैं। और कुछ Aquarius और उनके Partner के लिए हो सकता है कि आप इस Relationship के लिए बहुत एफर्ट्स कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं। और देखिए Aquarius, अगर आप मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत ज़रूर मई स्टार्टिंग में या मिड ऑफ मे तक कुछ रंग लेकर आएगी, कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स भी लेकर आएगी, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास समर का कार्ड है। समर एक वार्मथ की बात करता है, एक क्लैरिटी की बात करता है, एक क्लोजनेस की बात करता है। तो अगेन मैं कहूँगी कि ऐसी एनर्जीज मई स्टार्टिंग में या मिड ऑफ मे तक इस Relationship में रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पे देखिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स चेंजेस की बात करते हैं, इनिशिएटिव्स की बात करते हैं, एक्शन लेने की बात करते हैं।
और आप Aquarius या आपके Partner या आप दोनों ही किसी लेवल पे अगेन मैं कहूँगी इनिशिएटिव्स या एक्शन ले रहे हैं, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट इस Relationship में आ रहा है। और देखिए कहीं नाइट ऑफ वॉन्ड्स ट्रैवल की भी बात करता है, तो अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करके मिलने भी you know दूसरे इंसान को आ सकते हैं। नहीं तो इन जनरल भी अगेन मैं कहूँगी कि आप दोनों साथ में भी ट्रैवल कर सकते हैं। Change of location, change of place, change of residence भी टेम्प्रेरी या परमानेंट कुछ Aquarius या उनके Partner का रह सकता है। एंड डीपर लेवल के लिए यहाँ पे परफेक्ट मैच का कार्ड मुझे कहता है Aquarius आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसी फीलिंग हो रही है कि भाई आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं, आपसे अच्छा इंसान आपके Partner को नहीं मिल सकता था और आपके Partner से अच्छा इंसान आपको नहीं मिल सकता था। ऐसी फीलिंग इस Relationship में मिड ऑफ मे तक रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए एंड ऑफ मे में कहीं एनर्जीज दूसरे डायरेक्शन में जाती हुई दिख रही हैं। यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और सेवन ऑफ सोर्ड्स किसी भी लेवल पे चीटिंग की बात करते हैं। और देखिए चीटिंग हमेशा ही थर्ड पार्टी की वजह से नहीं होती, चीटिंग तब भी होती है जब आप दोनों में से कोई एक अपनी रियल फीलिंग्स, रियल इंटेंशंस नहीं बता रहे हैं, चीज़ों को अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं। और देखिए ये किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे you know आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एस्केप करना चाहते हैं, सामने से होके चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे स्टैंडर्ड्स एंड बाउंड्रीज़ के भी कार्ड्स हैं, तो एक बाउंड्री कहीं you know आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बनाते हुए दिख रहे हैं। अगेन ये कार्ड भी मुझे कह रहा है कि कुछ स्टैंडर्ड्स you know आप सेट कर रहे हैं, कुछ चीज़ों के लिए अगेन you know stand आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ले रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए मई 2021 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको गाइडेंस मिली है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।